हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो लास्ट वीडियो मैंने बताया था आ, जिसके अंदर मैंने डिस्कस किया कि भाई आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़ना चाहिए financial management में और किस हिसाब से पढ़ना चाहिए। इसमें भी बहुत सारे बच्चों की एक क्वेरी आई कि सर हमारे पास इतना टाइम है ही नहीं, और अगर मैं टाइम की बात करूँ financial management में तो टेंटेटिवली हमारे पास एकदम सटीक देखें बस 20 दिन है। financial management में सिर्फ कितने दिन है सर? 20 दिन, ओनली 20 डेज। और मैंने पहले वीडियो बनाया हुआ था कि 30 डेज में कैसे कंप्लीट करें। तो अब स्टूडेंट का कहना है सर हमें, मैंने कहा कि भाई बुक ले लो, तो बच्चों का कहना है सर बुक लेके क्या फ़ायदा। फिर कहा कि भाई आप एक काम करो 10 ईयर ले लो, तो 10 ईयर तो ले लेंगे। तो बच्चे ना एक तरीके से डरे हुए हैं, उसी को ध्यान में रख के ये उन बच्चों के लिए वीडियो है जिनको कहते हैं कि सर मुझे 75 में से 75 नहीं चाहिए, इतना टाइम नहीं बचा है, मुझे आप सिर्फ 60 दिला दो 75 में से, हमारे लिए चलेगा। यानी इन शॉर्ट कहूँ तो अभी जो बच्चे के मन में चल रहा है कि यार 20 दिन बचे हैं, इतने सारे और भी सब्जेक्ट है, बस पास हो जाएँ और अच्छे नंबर थोड़े से आ जाएँ, उसके लिए अभी तक जितनी भी मैं वीडियो बना रहा था वो मैं सोचा था कि पूरे के पूरे नंबर, लेकिन जो जिन बच्चों ने अभी तक कुछ भी नहीं स्टार्ट किया, अब वो स्टार्ट करने जा रहे हैं, उनके लिए कौन से चैप्टर सिर्फ कर लेना है पहले, उसके अकॉर्डिंगली मैं बात करूँगा। जिन्होंने कुछ नहीं स्टार्ट किया, तो मैं अब जो टारगेट लेके चल रहा हूँ कितने का, 60 नंबर का। और 60 नंबर अगर आप लेते हो तो आपका 7 बन जाता है एस जी पी ए, जो marks डलता है ना 10 में से, तो 10 में से अप्रॉक्स आपका 7 marks के आसपास बन जाता है इसमें 10 में से। तो मेरा कहना है कि भैया वो नंबर भी आपके बुरे नहीं होंगे, नंबर एक अच्छा ही माना जाएगा। तो हमें सर चैप्टर कौन-कौन सा पहले कर लेना चाहिए वो ध्यान से देख लीजिए। सबसे पहले जो चैप्टर करना चाहिए that is करना चाहिए लीवरेज। सिर्फ वही चैप्टर के नाम मैं यहाँ लिखने वाला हूँ जिससे कि आपके एग्जाम में 60 नंबर के एग्जाम स्कोर हो सकते हैं, और वो चैप्टर हैं जो कि इजी भी हैं और जल्दी कवर भी हो जाएगा, ठीक है ना। तो जैसे कि आपका लीवरेज नंबर दो, दो पे है, EBIT नंबर 3 पे है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, नंबर 4 पे है वैल्यू ऑफ फर्म, इन शॉर्ट इसको थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर भी कहते हैं। तो ये सारे चैप्टर्स वो हैं जिसको कि आपको करना ही है, और इस चैप्टर को करने में आप, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूं कि अभी आपने स्टार्ट नहीं किया, तो किसी भी सब्जेक्ट में फैमिलियर होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, उसके हिसाब से टाइम मैं 20 दिन का ही डेटा बना के दे रहा हूं आपको। तो <clears throat> देखा जाए तो सर 3 दिन, सर 2 दिन, सर आ, 4 दिन, और सर इसके अंदर लग जाएंगे आपके 2 दिन। बहुत आराम से करोगे, ऐसा नहीं कि 20 दिन बचे हैं तो बस खत्म करना है, खत्म करना, वो भी चीजें नहीं होने वाली। बहुत रिलैक्स होके करोगे। दिन का मतलब मैं एक दिन में, ये मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आप 2 घंटे मुझे देंगे, एक दिन में 2 घंटे, उसकी बात मैं कर रहा हूं, ठीक है ना, 8 घंटे की भी बात नहीं कर रहा मैं। तो 3 2 5 और 4 8 और 2 10, यानी 10 घंटे, यानी 10 दिन ये हमारा लग जाएगा सर। यूनिट नंबर 3 है ये हमारे पास, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं यूनिट नंबर 4, और यूनिट नंबर 4 देखें तो डिविडेंड है हमारा, डिविडेंड पॉलिसी, ये है हमारा यूनिट नंबर 4, और मैं 5वां चैप्टर नाम दे देता हूँ, ठीक है सर। इसको खत्म करने में 3 डेज, बस 3 दिन में खत्म हो जाएगा। मैं भी marks के हिसाब से भी बता दूंगा कितने marks रहेंगे, ठीक है। अब मैंने 60 marks बताया है जो, वो मैं परसेंटेज के बेसिस पे ले रहा हूँ कि 75 का पेपर मान रहा हूँ। सेमेस्टर 3 वाले बच्चों का 90 का भी पेपर आता है तो वो आप 18 नंबर का एक क्वेश्चन आप कर सकते हैं उसके हिसाब से। नंबर छठा करना है आपको, दैट इज वर्किंग कैपिटल, और नंबर सातवां करना है आपको ऑपरेटिंग साइकिल, ठीक है। नंबर 8 करना है आपको टीवीएम, टीवीएम नहीं सॉरी, आप हम्म टीवीएम, सिर्फ ये प्रैक्टिकल चैप्टर है, इसको करने में हार्डली 2 दिन, 2 दिन में बड़े आसानी से हो जाएगा। ये 1 डेज और इसको करने में 2 दिन। तो देखो 2 और 2 4 और 5 और 3 8, तो टोटल आप देखोगे हमारा सिलेबस 18 दिन में खत्म हो पा रहा है।
सिर्फ आपको यही चैप्टर करना है, इसके अलावा किसी चैप्टर पे फोकस नहीं करना है। तो मैं मान के चलूंगा अगर 75 का पेपर आया तो बहुत इजीली, बहुत से बहुत इजीली आपके 60 marks आप स्कोर कर सकते हो, 60 नंबर, ठीक है ना। मैं अभी 75 की बात ही नहीं कर रहा। तो इस तरीके से आपने पढ़ना है 60 नंबर। अब मैंने क्या-क्या छोड़ दिया है इसमें, सबसे बड़ा चैप्टर कैपिटल बस्टिंग छोड़ दिया है, 15 नंबर का क्वेश्चन आ रहा है जिसको मैंने स्किप कर दिया, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी होती है ना कि आप एक बार को तसल्ली कर लो। देखो अगर मैं अभी बोलूं कि भाई कैपिटल बस्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, लाइफ में काम आएगा, आगे आपको पता होना चाहिए, तो वो समय अभी नहीं है। अभी मुझे आपका लाइफ के बारे में कम सोचना है, पहले जो अभी 20 दिन बाद एग्जाम है उसके बारे में सोचना है, और इसके बारे में आप खुद भी सोचो। आप अगर पूरा सिलेबस लेके चलोगे, इतना इतना ये है वो है फलना है ये है वो, तो नहीं कर पाओगे, सीधी सी बात है। आपको क्या सोचना है कि अभी भाई एग्जाम है और एग्जाम के अंदर पेपर जो आएगा 3 घंटे में उसे लिख के आना है, बाहर निकलना है एग्जाम हॉल से और अच्छे से लिख के आना है, ठीक है। तो 5 में से इन सारे चैप्टर को कर लेते हो तो 4 क्वेश्चंस करने से कोई भी नहीं रोक सकता आपको, 100% 4। इसमें से कुछ थ्योरी के चैप्टर्स हैं, थ्योरी को मैं कंसीडर नहीं कर रहा, ये सारे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हैं जिसमें से एग्जाम पूछे ही पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। एक आध चैप्टर प्रैक्टिकल और थ्योरी डाइसी सा रहता है, लेकिन इतने चैप्टर करने के बाद you are eligible for 4 question, 4 question किसी भी कीमत पे कर सकते हो, ये मैं गारंटी लेता हूं। अब समस्या ये आ रही है कि सर लीवरेज के अंदर भी काफी क्लासेस है, ईबीआईटी में भी काफी क्लासेस, इसमें भी काफी क्लासेस है, इधर भी काफी क्लासेस है, वर्किंग कैपिटल में क्लासेस है। तो देखो जो मैंने यूट्यूब पे वीडियो डाला है, जो मैंने यूट्यूब पे वीडियो डाला हुआ है, तो उसके अंदर मैंने सारा डिटेल में डाला है और मैं आज से नहीं पढ़ा रहा, मैं तो स्टार्टिंग से ही मैंने वीडियो डालना चालू किया। देख लो आप फर्स्ट वीडियो जाके, तो 3-4 महीने हो गए, तो वो है। अब जो बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं वो तो बने हुए हैं, लेकिन मैं ये वीडियो उनके लिए बना रहा हूं जो कि आज ही कहीं से सर्च वर्च करके यूट्यूब पे आ गए हैं, या फिर कैसे ना कैसे करके किसी ने इन्फॉर्मेशन दिया, दोस्तों से पता चला, या पहले पढ़ रहे थे अब वो आए हैं। क्योंकि दिन, आप एक चीज ध्यान दीजिए, एक बार आंख बंद करके सोचिए कि लास्ट टाइम अपने आप से आपने क्या कहा था कि अभी तो इतने टाइम है और अभी तो कर लेंगे, लास्ट टाइम कब कहा था ये जरूर सोचिए। और फिर आज सोचिए कि यार बस 20 दिन बचे हैं, फिर ऐसे ही एक हफ्ता निकल जाएगा। देखो संडे कितनी जल्दी आता है ये आप भी जानते हो, अभी संडे फिर संडे आ जाएगा, एक हफ्ता निकल जाएगा, फिर 10 दिन में बहुत सारी चीजें खराब हो जाएंगी आपकी लाइफ की।
फिर कई बार चीजें अभी सुधर सकती है तो सुधार लीजिए, टाइम बीतने के बाद फिर वो भी नहीं होगा, फिर दो दिन में आप सोचोगे बस मेरे किसी तरीके से पास हो जाएं, तो अभी आप अगर अवेयर हो जाते हो तो किसी तरीके से क्या बिल्कुल परफेक्टली पास हो जाओगे। तो यूट्यूब पे काफी सारे वीडियो हैं, ऑल वीडियो डले हुए हैं, जो कि मैं बच्चों को रिकमेंडेशन करूंगा कि अगर आप डेली के पांच घंटे क्लासेस देख रहे हो यूट्यूब पे तो डेफिनेटली आप खत्म कर लोगे पांच घंटे। लेकिन आपके अदर भी सब्जेक्ट्स हैं उसको भी साथ में लेके चलना। आप समझ रहे होगे, मैं आपके इस बात को समझ सकता हूं क्योंकि जॉब भी है, फिर एक्स्ट्रा करिकुलम भी है, फिर क्योंकि b.com करने के बाद हमारे पास ऐसा कोई श्योरिटी नहीं अवेलेबल होती है कि जिसके बाद हमें कुछ मिल जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए स्टूडेंट ज़्यादा से ज़्यादा क्या करते हैं, यार हो जाएगी जस्ट एक b.com. लेकिन b.com लाइफ में ज़रूरी भी बहुत है क्योंकि b.com के विदाउट आप आगे कोई भी ऐसा प्रोफेशनल कोर्स या जो भी आपके माइंड में आपने कोई गोल किया हो वो नहीं कर पाते, तो यहाँ प्रॉब्लम आ जाती है। तो सर एक चीज होता है ना कि एक सिंपल सी कहावत है, शादी का लड्डू जो खाया वो पछताया, नहीं खाया वो भी पछताया। तो कहानी b.com के साथ भी यही है, शादी का लड्डू ही समझ लो इसको। अगर भैया कर लिए तब भी कोई फायदा नहीं, नहीं करे तब भी नुकसान ही है, ये कहानी बन जाती है। तो कुछ ऐसी कहानी है। तो जो स्टूडेंट अभी अवेयर हुए हैं सिर्फ उनके लिए, तो उनके लिए मैं एक काम कर सकता हूं आपके लिए, जो बच्चे अभी अवेयर हैं बिल्कुल अभी, तो मैं जैसे कि चैप्टर वाइज मैं अगर बताऊं, जैसे कि लीवरेज चैप्टर है तो वैसे वहां पे आठ घंटे दस घंटे, तो मैं प्लान क्या कर रहा हूं कि मैं कॉन्सेप्ट करवाऊं, ठीक है ना, कॉन्सेप्ट करवाऊं, और बुक के अंदर अगर बीस क्वेश्चन है तो सिर्फ मैं उसमें जो मेन मेन जिस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, आलतू फालतू क्वेश्चन नहीं, जिस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस टाइप के क्वेश्चन करवा लूं टाइप, और प्लस पास्ट ईयर के क्वेश्चन करवा दूं, ये चीजें करा दूं। सर उस टाइप के क्वेश्चंस कितने होंगे अगर एक चैप्टर में हम बात करें तो आपके बुक में अगर बीस क्वेश्चन है तो मैं बीस के बीस पे फोकस नहीं करूंगा क्योंकि मुझे भी पता है भाई इस टाइप का पूछा ही नहीं जाएगा। स्टार्टिंग में तो बच्चे जब बुक लेते हैं तो हमारा इंटेंशन होता है कि हम पूरा पूरा पढ़ेंगे, बट अभी तो नहीं है ना। तो जो चीजें बस आपको जिस हिसाब से मैं गाइड करता जा रहा हूँ पिछले कई सालों से, देखो मैं तो गाइड कर रहा हूँ, पढ़ाने का एक्सपीरियंस है, पेपर का एक्सपीरियंस है, आप अभी आए हो तो थोड़ा सा तो ट्रस्ट करना पड़ेगा आपको। तो जिस हिसाब से मैं गाइड कर रहा हूँ उसके हिसाब से आपको चलना पड़ेगा। पेपर में आप चार क्वेश्चन कर पाओगे, मैं पांच की गारंटी ले ही नहीं रहा, मैं चार की ही गारंटी ले रहा हूं आपके सामने, ठीक है ना। तो सर कुछ टाइप के क्वेश्चंस, तो इस तरीके से क्या होगा कि अगर बुक के अंदर दस क्वेश्चन है तो दस ना करके हम तीन या चार क्वेश्चन लेंगे हार्डली, और टेन ईयर के क्वेश्चन तो आपने प्रैक्टिस करना है। और एक बार जब कॉन्सेप्ट हो जाता है ना आप, तो मैं आप सभी को जानता हूं कि कॉन्सेप्ट कर लिए, बुक के क्वेश्चन कर लिए, तो कुछ क्वेश्चंस तो आपको देखने के बाद और उसको आप बुक में भी कर लेते हो ओरली कि भैया ये ऐसे हुआ, कॉन्फिडेंस हो गया।
बस एक प्रॉमिस करना पड़ेगा 20 दिन तक, हर एक दिन, जैसे मान लो मैंने आज लीवरेज चैप्टर खत्म किया तो एक बस काम करना है कि हर दो दिन के बाद एक क्वेश्चन मैं लीवरेज का जरूर ट्राई करूँगा। फिर मैंने ईबीआईटी खत्म करा तो हर बार कभी लीवरेज कभी ईबीआईटी, मतलब पिछले चैप्टर को छोड़ना नहीं है, उसे एक बार चेक करते रहना है। और ये चेक, चलो क्वेश्चन भी नहीं कर रहे ना, पेज पलटना है, पाँच मिनट तो दे ही सकते हो ना एक चैप्टर को, बस पेज पलट के देखना है कि हाँ हाँ ये ये किया था, नोटिंग जरूर करना है। तो इस हिसाब से मैं एक काम करता हूं, एग्जाम से रिलेटेड पासिंग बैच, एग्जाम से रिलेटेड पासिंग बैच एक मैं बना देता हूं। जिन बच्चों को पासिंग बैच से रिलेटेड चाहिए कि भैया बस मुझे पास होना है और पास होने लायक, और पिछहत्तर में से नहीं नंबर चाहिए, हमारे साठ नंबर आए जाए सेवेंटी फाइव में से वही है, तो एक पासिंग बैच जिसके अंदर सारी वीडियो को एक्स्ट्रा जितने भी पार्ट हैं, मैं इस बैच के अंदर सारी की सारी वीडियो डेफिनेटली होंगी। अब देखो इसमें ये भी बच्चे होंगे जिनको कि बोला सर हमारे तो पांच घंटे पढ़ने की सेटिंग कैपेसिटी है तो हम तो पढ़ लेंगे, आप हमें ये क्यों बता रहे हैं। तो इसके अंदर मैं वीडियो को स्पेसिफिक कर दूंगा, दो फोल्डर में बना दूंगा। यहाँ पे नंबर वन फोल्डर में बना देता हूं यहाँ पे पासिंग बैच, जिसके अंदर जो पास होना है सिर्फ इसी फोल्डर को देखें। एक फोल्डर को मैं डाल देता हूं एक्स्ट्रा क्वेश्चन, जिसको एक्स्ट्रा क्वेश्चन है वो एक्स्ट्रा क्वेश्चन कर लेगा। तो ये दो सिनेरियो मैं यहाँ पे कर रहा हूं और काफी कम वीडियोस हो जाएंगे और आपका टाइम भी मिलेगा, ठीक है ना। जिन बच्चों को लगता है कि सर हम यूट्यूब से कर रहे हैं, सेटिंग कैपेसिटी है, डेफिनेटली यूट्यूब पे करिए। मैंने कह दिया कितने चैप्टर हैं और मैंने कैपिटल बजटिंग का भी बोला कि भाई एग्जाम तक शायद दिसंबर का जो भी एग्जाम आ रहा है तो उतने ज्यादा ना डल पाए, स्टार्टिंग हो जाएगा। और अभी तो मैं बोल रहा हूँ कैपिटल बजटिंग पूरा छोड़ना ही छोड़ना है आपने, ठीक है ना। तो एक है कि आप, एक प्रॉब्लम है कि अगर आप यूट्यूब पे कंफर्टेबल हैं तो यूट्यूब पे कर लीजिए, आपको अगर लाइव क्लासेस लेना है, पेड कोर्सेज के अंदर जाना है तो वहां चले जाइए। मेरी तरफ से कोई भी ऐसा प्रेशराइज नहीं है। लेकिन ये सारी चीजें जो मैं बोल रहा हूँ ना, कॉन्सेप्ट, ऑल टाइप, फिर पासिंग, ये सारी चीजें, ये सारी चीजें देखो पुरानी वीडियो जो लीवरेज है उसके अंदर मैं छेड़खानी नहीं कर सकता, उसके पीछे रीजन समझिएगा क्यों नहीं कर सकता। इसलिए नहीं किया जा सकता उसके साथ छेड़खानी क्योंकि कुछ बच्चे पहले से देख रहे हैं। अगर उस वीडियो को मैंने अनलिस्टेड किया या फिर मैंने प्राइवेट किया या फिर डिलीट किया तो वो बच्चों का खराब हो जाएगा। अब मेरे लिए हर एक स्टूडेंट इंपॉर्टेंट है। देखिए ऐसा तो नहीं है कि आप मेरे लिए इंपॉर्टेंट है तो दूसरा मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं, हर एक बच्चा, क्योंकि हर एक बच्चे का एक साल फ्यूचर की बात होती है ये। और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं समझता हूं और कितनी बड़ी बात है कि एक स्टूडेंट, एक बच्चा, एक फैमिली का सदस्य पे पूरे घर का कई बार परिवार की उम्मीदें और पूरे घर की जिम्मेदारियां होती हैं। अगर मैंने सोचा चल यार एक बच्चा नहीं हुआ पास क्या करें, लेकिन नहीं, उस बच्चे के ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारी होती है, उसको सोचते हुए मैंने, बाकी मैं तो हमेशा कहता हूं कि भैया मैं पूरा कराऊंगा। आपको क्या कर, क्या करना है, देखिए मेरी मानिएगा, आप थोड़े से पैसे जरूर खर्चिए, मैं कहूंगा बुक।
टेन ईयर प्लस जो मैं ये कोर्स मैं आज बनाने जा रहा हूँ, अभी लॉन्च हो जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है और कॉन्टैक्ट नंबर है, उनसे आप बाय कर सकते हैं। और एक नॉमिनल सा प्राइस मैं बता देता हूँ कि बहुत ज़्यादा प्राइस भी नहीं लेता, सिर्फ और सिर्फ आपका थ्री हंड्रेड रुपीज़, थ्री हंड्रेड। और मैं इसके अंदर एक चीज़ श्योरिटी देता हूँ, क्योंकि बच्चे ना डरे होते हैं सर बीस दिन में क्या होगा, थ्री हंड्रेड रुपीज़ रहेगा इसका प्राइस, ठीक है। आप बोलिएगा कि सर वीडियो, आप स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा, हो जाएगा। इन केस, इन केस आपको लगता है कि सर थ्री हंड्रेड रुपीज़ आपने प्राइस तो बता दिया, लेकिन बीस दिनों के अंदर हम नहीं रहे, मैं इसकी वैलिडिटी आपको न-, एक साल का दूंगा, नेक्स्ट ईयर तक, ये ध्यान रखिएगा, नेक्स्ट ईयर तक। ये नेक्स्ट ईयर का वैलिडिटी इसलिए नहीं दे रहा कि आप पास नहीं होंगे, जो एक मन के अंदर आपकी अनिश्चितताएं रहती है ना कि ये नहीं हुआ तो पैसे खराब हो जाएंगे, आपके पैसे खराब नहीं होंगे, आप पास हो गए तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है। अगर आप पास मान लेता है कोई बच्चा सोच रहा है अगर पास नहीं हुआ, और डेफिनेटली ये करोगे तो पास हो जाओगे आप अच्छे से, कोई बच्चा सोच रहा है अगर पास नहीं हुआ तो फिर, तो फिर मैं आपको अगले साल तो पढ़ोगे ही ना भाई, तो उसके लिए मैं वैलिडिटी इसके लिए मैंने नेक्स्ट ईयर के एग्जाम तक इस, इस, इस सिर्फ बैच का आपको दिया जाएगा। बाकी जितने भी बैच होते हैं स्टार्टिंग से पढ़ रहे थे, बच्चों को जरूरत ही नहीं होती, बहुत आसानी से पास हो जाते हैं, आगे चले जाते हैं। तो ये चीजें हार्ड कॉपी, टेन ईयर और ये, और ये मोटा-मोटा मैं आपको सारा खर्चा भी बता देता हूँ, कुछ खर्चों का आपको पता होना चाहिए। बुक आप सेकेंड हैंड ले लो, तीन सौ रुपए की बुक आएगा। टेन ईयर ले लो, सौ रुपए के आसपास टेन ईयर आएगा, सौ एक सौ बीस का कोर्स हो गया हमारा तीन सौ रुपए का। तो टोटल सात सौ रुपए में एक सब्जेक्ट में इतने अच्छे नंबर आपके आ सकते हैं। जो बच्चा marks को देखेगा, पास होने को देखेगा, उसके लिए सात सौ। अब देखो कई सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं कि यार जब यहाँ पे हो ही रहा है फ्री फंड में या यूट्यूब पे तो हम कर ही लेंगे, ऐसे कर लेंगे वैसे कर लेंगे। तो मेरी यकीन मानना मेरी बात को, अगर आप स्टार्टिंग से यूट्यूब पे पढ़ रहे होते हैं तो मैं गारंटी लेता हूँ आप यूट्यूब पे पढ़ के पास हो जाओगे अच्छे नंबर से। लेकिन जो बच्चा आज अवेयर हो रहा है, जो बच्चा परेशान हो रहा है, उनके लिए ये चीज़ें नहीं है कि यूट्यूब पे आज से पढ़ के बहुत अच्छे नंबर, क्योंकि उसको बहुत दो से तीन दिन तो सिस्टमेटिक में लग जाएगा, फिर आप वीडियो डाउनलोड करोगे, फिर ये होगा वो होगा, उसमें टाइमिंग जाता है, जो कि जेन्युइन चीज़ें हैं वो मैं बता रहा हूँ, वो आप भी फील करते होगे। तो उस हिसाब से तो जिन बच्चों को कोर्स एनरोल करना है, मैं अभी स्पेशली बैच बनवा देता हूँ, चाहे बच्चा तीन का हो, तीन वालों को तो फिर भी टाइम है, वो वाला बैच चल रहा होगा एग्जाम ओरिएंटेड, पाँच, पाँच का हो, चाहे अब बच्चा आपका, आपका ऑनर्स का हो, प्रोग्राम का, सारे मैं बैचेस बनवा देता हूँ, आप ज्वाइन कर सकते हो। और ये सिर्फ मैं एफएम के साथ नहीं करने जा रहा, मैं कुछ कोर्सेज और भी हैं, जैसे कि for example MA management account, जो चीज़ें मैं पढ़ा रहा हूँ उसके लिए मैं कर रहा हूँ, ठीक है ना। दूसरा कोर्सेज जो है, और बाकी किसी में ज़रूरत भी नहीं है, ये दो कोर कोर्सेज है। और बहुत कोशिश करूंगा कि मैथ्स के अंदर और स्टैट्स के अंदर भी ऐसा कुछ किया जाए जिन बच्चों के पास है, या इकोनॉमिक्स में कुछ किया जाए जो कि बहुत अच्छे नंबर ला पाओ।
तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई क्योंकि जब मैं बातें करता हूँ तो कई बार अननेसेसरी भी बातें कर लेता हूँ, मुझे लगता है बोल देना चाहिए तो मैंने बोल दिया, दैट्स इट। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करिएगा और सब्सक्राइब जरूर करना है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको धीरे-धीरे, क्योंकि अभी उस कंटेंट को मैं अभी अपडेट करने जा रहा हूँ, उसमें टाइम लगेगा, फिर मैं आप सभी के सामने जो वीडियोस आपको चाहिए जिस टाइप का financial management से, कमेंट में जरूर लिख दीजिए कि सर financial management के कुछ इस टाइप का आप बताइए जिससे हमारी हेल्प हो जाए। तो हम आपके कमेंट को देख के ही वीडियो बनाते हैं, आपके कमेंट को देखने के बाद ही हमें आइडिया आता है कि बच्चों की ये प्रॉब्लम है तो उसके सॉल्यूशन, क्योंकि मुझे अगर प्रॉब्लम नहीं पता चलेगा तो मैं उसको सॉल्यूशन ढूँढने की मैं कोशिश भी नहीं करूँगा। तो एनी काइंड ऑफ ये मुझे बच्चों का लगा कि भाई इन शॉर्ट 15 से 20 दिन के अंदर कुछ ऐसा हो जाए तो मैंने बनाया। अगर आपको लगता है कि सर कि एफएम के अंदर ये चीज़ें हो जाता तो और बेहतर होता, तो डेफिनेटली करूँगा, कमेंट में लिखिएगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।